हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। Welcome to finishers CS and IT, आप सभी का स्वागत है। आज की इस क्लास में हम एक डाउट सेशन बेसिकली ये रहने वाला है छोटा सा, जिसमें काफ़ी सारे मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरी बहनों का डाउट आ रहा है। MS Word में HSSC बार बार एक क्वेश्चन पूछ रही है। बेसिकली वो क्वेश्चन क्या है, आप लोगों ने देखा होगा कि एक तो हेडर नाम का क्वेश्चन आता है कि भाई हेडर क्या है, या फिर आपसे पूछेगा वो फूटर के बारे में, या फिर वो पूछेगा आपसे एंड नोट के बारे में, या फिर आपसे वो पूछता है फुट नोट के बारे में। तो एक बार इनके बीच में काफी डाउट आ रहा है कि सर इनके बीच में हमें थोड़ा सा बोर्ड पे समझा दो, हमें समझ नहीं आया। मैंने प्रैक्टिकल करने की भी कोशिश की थी लेकिन आप लोगों को थोड़ा सा वहां से टिपिकली लगता, तो मैं पर आपके सामने आके इस चीज़ को समझाना चाहता था। तो देखो, MS Word से स्टार्ट करते हैं एक तो कि भाई MS Word जो हमारे पास होता है वो क्या होता है। तो आप लोगों को पता है word processing software. Word processing software का मतलब क्या है कि ऐसा सॉफ्टवेयर जहां पे हम वर्ड्स की प्रोसेसिंग करें, शब्दों का प्रयोग करके हम क्या बनाएं, वहां पे हम डॉक्यूमेंट्स बनाते हैं। हम वहां पे पेपर वगैरह भी बना सकते हैं, हम वहां पे न्यूज़पेपर के कॉलम्स वगैरह भी बना सकते हैं। और जो आपका MS Word होता है दोस्तों, उस MS Word का जो इंटरफेस होता है, इंटरफेस का मतलब होता है कि कोई भी चीज़ दिखती कैसी है। जैसे व्हाट्सएप खोलते हो तो आपको चैट दिखती है, स्टेटस का ऑप्शन दिखता है, कॉल्स का ऑप्शन दिखता है, वो व्हाट्सएप का इंटरफेस है। फेसबुक खोलते हो, स्टोरीज के ऑप्शन दिखते हैं, पोस्ट डालने का ऑप्शन दिखता है, प्रोफाइल दिखती है, वो फेसबुक का इंटरफेस है। ऐसे ही सभी सॉफ्टवेयर्स का अपना अपना एक इंटरफेस होता है। ये MS Word का इंटरफेस होता है, जिस इंटरफेस में आप लोगों के पास यहाँ पे एक जगह होती है, तो आपका क्या होता है, उस जगह को हम कहते हैं वर्किंग एरिया। यानी कि जिस जगह में हम काम करते हैं उस एरिया को क्या कहते हैं, वर्किंग एरिया कहते हैं। और इस वर्किंग, जो ये वर्किंग एरिया होता है, ये बेसिकली क्या होता है, हमारे पास एक पेज होता है। जो काम करने की जो जगह होती है ना, इसको हम पेज कहते हैं। तो MS Word में पेजेस के ऊपर हम काम करते हैं। जैसे कॉपी में पेज होते हैं, ऐसे ही MS Word में पेज होते हैं, पेजेस के ऊपर काम करते हैं। पेज जो है वो एक भी हो सकता है, पेज एक से ज्यादा भी हो सकते हैं, पेज आपके 50 भी हो सकते हैं। वो निर्भर करता है कि आपको क्या बनाना है। आपको न्यूज़पेपर कॉलम्स बनाने हैं, आपको क्वेश्चन पेपर बनाना है, आपको किताब लिखनी है, आपको क्या करना है, उतने आप पेजेस वहां पे ले लेते हो। ठीक है, इतना क्लियर हो गया। अब क्या होगा, बात आती है सबसे पहले हेडर। देखो हेडर, हेड, हेड से समझो, हेड कहाँ पे है हमारा। हेड हमारा शरीर के टॉप हिस्से में होता है, ऊपर वाले हिस्से में।
फुटर कहाँ पे होता है? फुट हमारे नीचे की तरफ होता है। यहां से पहला चीज क्लियर करो कि जो हेडर होगा वो हमेशा कहाँ पे होगा? टॉप में होगा, ऊपर की तरफ होगा। जो फुट नोट हो, सॉरी, जो फुटर होगा वो कहाँ पे होगा? वो नीचे की तरफ। क्लियर हो गई है बात। दूसरी बात, एंड नोट जो होगा, एंड का मतलब क्या होता है? एंड का मतलब होता है खत्म, यानी कि आखिरी। एंड का मतलब ऐसा नोट जो आखिर में हो, लेकिन किसके आखिर में हो? हमारे पूरे डॉक्यूमेंट के आखिर में हो। अब ध्यान से समझो, 50 पेज का एक डॉक्यूमेंट है हमारे पास, क्या है? एक डॉक्यूमेंट है, जिस डॉक्यूमेंट में टोटल नंबर ऑफ पेज कितने हैं? टोटल 50 पेज हैं। पहले पेज का नंबर है 1 और आखिरी पेज का नंबर कितना है? 50 है। 50 पेज का एक डॉक्यूमेंट है जिसमें पहला पेज का नंबर है 1, आखिरी पेज का नंबर है 50, और इस 50 पेज के डॉक्यूमेंट में एंड नोट जो होता है, ऐसा नोट जो एंड यानी कि आखिर में, और आखिरी क्या होगा? आखिरी होगा हमारा 50वां पेज। जितने भी पेज की डॉक्यूमेंट है उस डॉक्यूमेंट के बिल्कुल आखिरी में अगर कोई चीज होती है तो वो होती है एंड नोट। ठीक है, ऐसा नोट जो आखिर में होता है। वहीं फुट नोट, ऐसा नोट जो कहां होगा? नीचे की तरफ होगा। लेकिन फुटर और फुटनोट और एंड नोट और हेडर, इनमें डिफरेंस समझने की कोशिश करो। सबसे पहले हम फुटनोट को यहाँ पे थोड़ी देर के लिए फुटनोट को हम छोड़ते हैं, अभी हम आ जाते हैं हेडर पे और फुटर। हेडर जो हमारा होता है दोस्तों, हेडर में एक तो मैं बता देता हूं आपको क्या क्या हम डाल सकते हैं। हेडर में आप नेम वगैरह डाल सकते हो। हेडर में आपको कोई फोटो लगानी है तो आप हेडर में फोटो लगा सकते हो। हेडर में आप अपने पेज का, अपने डॉक्यूमेंट का टाइटल दे सकते हो। ये सारी चीजें आप हेडर में ऐड कर सकते हो। जैसे अगर हम कोई भी किताब नहीं खरीदते हैं, उस किताब को जब हम खोलते हैं तो हमें ऊपर की तरफ लिखा हुआ दिखता है कि भाई ये चैप्टर का नेम है, ये टाइटल है, ये इस चैप्टर का टाइटल है। ऊपर वाला हिस्सा जो होता है पेज का, उसमें हमें हेडर दिखता है। एमएस वर्ड के किसी भी पेज के ऊपर वाले हिस्से में क्या डाला जाएगा? हेडर डाला जाएगा। ऊपर वाले हिस्से में क्या डाला जाएगा? हेडर डाला जाएगा। और एक बार जो हमने हेडर डाल दिया, ध्यान से समझना, once we inserted any header on any page, एक बार जो हमने हेडर डाल दिया एक पेज पे, वो बाय डिफॉल्ट सारे के सारे डॉक्यूमेंट में जितने भी पेज हैं उन सभी पे आ जाता है ऑटोमेटिकली। ठीक है, हेडर पेज के ऊपर वाले हिस्से में नाम, टाइटल, फोटो वगैरह यहाँ पे अगर आपको डालना है किसी भी पेज के ऊपर वाले हिस्से में तो आप हेडर डाल सकते हो। और एक बार हेडर आपने एक जगह पे डाला तो वो हेडर हर पेज के ऊपर ऑटोमेटिकली आ जाएगा। क्लियर है बात?
अब देखो फूटर, फूटर होता है पेज के नीचे वाले हिस्से में, और नीचे वाले हिस्से में आपको क्या दिखता है? नीचे वाले हिस्से में आपको किसी भी किताब को जब आप पढ़ते हो तो आपको पेज नंबर लिखा हुआ दिख जाता है, कोई आपको सिग्नेचर वगैरह दिख जाता है, कोई नेम वगैरह दिख जाता है, ये सारी चीजें आपको फूटर में दिखती हैं। तो फूटर जो होगा वो कहाँ पे डाला जाएगा? फुट यानी कि नीचे, यानी कि पेज के नीचे वाले हिस्से में। और एक बार अगर फूटर आपने डाल दिया तो आप वो फूटर अपने आप हर पेज के ऊपर पेस्ट हो जाएगा, चिपक जाएगा, एक्टिव हो जाएगा। तो हेडर हर पेज के ऊपर वाले हिस्से में डाला जाता है और हर पेज पे आ जाता है। फूटर हर पेज के नीचे वाले हिस्से में डाला जाता है और एक पेज पे डालते हैं तो हर पेज के ऊपर फूटर अपने आप आ जाता है। ठीक है। एंड नोट, डॉक्यूमेंट में किसी भी चीज के बारे में, मान लो इस डॉक्यूमेंट में एक जगह पे ताजमहल वर्ड आया था, हमारे पास एक डॉक्यूमेंट में हमने कहीं पे ताजमहल लिखा था, तो हम इस ताजमहल को सिलेक्ट करके इस ताजमहल के बारे में हमारे डॉक्यूमेंट के लास्ट में यानी कि 50वें पेज पे एक नोट डाल सकते हैं कि फलाने पेज पे फलानी चीज के लिए हमने ये बात वहां पे इसलिए लिखी है। ताजमहल के बारे में हम लास्ट में क्या डाल सकते हैं, एक एंड नोट डाल सकते हैं, ताकि किताब के आखिर में पहुंच के, उस डॉक्यूमेंट के आखिर में जब रीडर पहुंचे, जो भी उस डॉक्यूमेंट को पढ़ रहा होगा, वो जब उस डॉक्यूमेंट के आखिर में पहुंचेगा तो वहां पे उसको पता लगेगा कि उस पेज पे जो ताजमहल वर्ड आया था वो इसलिए वहां पे लिखा गया था, या ताजमहल के बारे में हम वहां पे लिख सकते। क्लियर हो गई बात। अब फुटनोट, जैसा कि फूटर एक पेज के नीचे वाले हिस्से में डाले जाने से हर पेज के नीचे वाले हिस्से में आ जाता है, ऐसे ही किसी पर्टिकुलर एक पेज पे, ध्यान से सुनना, जिस पेज पे हम चाहते हैं ओनली ऑन that page, सिर्फ उसी पेज पे फुटनोट आएगा। फुटर एक पेज पे डालना होता है और हर पेज पे आ जाता है। फुटनोट नीचे की तरफ डाला गया नोट जो उसी पेज पे आएगा जिस पेज पे हमें उसकी जरूरत है। किसी पेज पे अगर कोई शब्द आ गया, उस शब्द के बारे में हम फुटनोट डालना चाहते हैं तो हम उस शब्द को सिलेक्ट करके उसी पेज के नीचे वाले हिस्से में अलग से फुटनोट डाल सकते हैं कि भाई ये चीज हमने इस पेज में इस चीज के लिए यूज की। क्लियर हो गया मामला। एक बार हल्के से दोबारा से एक पिक्चर बना के रिपीट करता हूं, ध्यान से समझना बात। हेडर, फुटर, फुटनोट और एंड नोट, इन चारों में कंफ्यूज नहीं होना है। जून जुलाई से लेके अभी तक HSSC के जितने भी एग्जाम हुए हैं, इन चारों से क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहा है। पटवारी एग्जाम के लिए मुझे लगा कि एक बार बोर्ड पे आके आप लोगों को मुझे इसको जरूर से जरूर सोल्व करवाना चाहिए और उम्मीद करूंगा कुछ समझ में आपके आया भी होगा। अभी 2 मिनट के लिए आप ध्यान से आंखें बंद करके प्यार से सिर्फ समझिए, सुनिए।
हेडर पेज के ऊपर वाले हिस्से में डाला जाता है और हेडर को एक बार हम डाल देते हैं वो हर पेज के ऊपर ऑटोमेटिक आ जाता है। फुटर किसी भी पेज के नीचे वाले हिस्से में डाला जाता है, तो पहले पेज के नीचे वाले हिस्से में अगर फुटर को हमने डाल दिया, पेज नंबर लिख दिया, तो ऑटोमेटिक 50 पेज होंगे तो सारे पेज नंबर ऑटोमेटिक नीचे आ जाएंगे। फुटर हर पेज पे आ जाएगा, हेडर हर पेज पे। किसी पर्टिकुलर पेज पे 50 पेज की डॉक्यूमेंट के अंदर अगर 20वें पेज पे हम काम कर रहे हैं और हमें लगा कि इस 20वें पेज में हमने किसी चीज का यूज किया है, किसी शब्द का यूज किया है और उसके बारे में हम हमारे रीडर्स को बताना चाहते हैं, तो हम उसी पेज पे उस शब्द को हाईलाइट करके, उस शब्द को सिलेक्ट करके हम उसी पेज के नीचे वाले हिस्से में एक फुट नोट डाल देंगे। जो भी हमारे डॉक्यूमेंट को पढ़ेगा उसको पता होगा कि ये फुट नोट इसके लिए डाला गया है, तो उसको समझ जाएगा। लेकिन फुटनोट जब हम चाहते हैं सिर्फ और जितना चाहते हैं उतना ही डलेगा, और जिस पेज पे चाहते हैं सिर्फ उसी पेज पे डलेगा, बाकी किसी पेज पे फुटनोट नहीं जाएगा। फुटर हर पेज पे चला जाएगा अपने आप। हमारे पास हमारा डॉक्यूमेंट चाहे 10 पेज का है, 20 पेज का है, चाहे 50 पेज का डॉक्यूमेंट है, जो एंड नोट होता है, वो हमारे उस दस्तावेज के, उस डॉक्यूमेंट के आखिर वाले हिस्से में लगाया जाता है। पेज के, सॉरी डॉक्यूमेंट के आखिर वाला हिस्सा जो होगा, लास्ट पेज जो होगा, उसमें एंड नोट डाला जाएगा। जो भी इंफॉर्मेशन आपको अपने डॉक्यूमेंट के बारे में इंपॉर्टेंट लिखनी है वो आप वहां पे डाल सकते हैं। ये बात है दोस्तों हेडर, फुटर, एंड नोट और फुट नोट। अब आप एक बात और सुन लीजिए कि अगर भविष्य में MS word से अगर कोई क्वेश्चन आता है तो देखो, एक तो आपको मैं वर्ड बताता हूं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। MS word क्या होता है? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के अंदर MS word जो होता है वो जनरल पर्पज सॉफ्टवेयर की कैटेगरी में आता है। आमतौर पे यूज किए जाने वाले सॉफ्टवेयर होते हैं वो जनरल पर्पज सॉफ्टवेयर होते हैं। अगर लिखा आ जाए वर्ड प्रोसेसिंग, क्या बोला मैंने? अगर लिखा आ जाए वर्ड प्रोसेसिंग, अगर लिखा आ जाए डॉक्यूमेंट, अगर लिखा हुआ आ जाए पेज, अगर लिखा हुआ आ जाए न्यूज पेपर कॉलम, अगर लिखा हुआ आ जाए लेटर, ये सारी चीजें अगर आपको लिखी हुई दिख जाएं, word process software, general purpose software, letter, document, page, newspaper, column, header, footer, end note, footnote, अगर ये सारी चीजें आपको एग्जाम में देखने को मिलती हैं तो कहीं ना कहीं हमारा जो आंसर होगा वो 99.99% हमारा आंसर क्या होगा, MS Word होगा। ये जो 0.1% जो मैंने मार्क्स डिडक्ट किए हैं ये किए हैं क्योंकि जनरल पर्पज सॉफ्टवेयर के अंदर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के अंदर हमारा एक्सेल भी आता है और पावर पॉइंट भी आता है, ठीक है। तो आपसे जनरल पर्पज सॉफ्टवेयर अगर पूछेंगे तो फिर आपसे ऑप्शन में MS Word देंगे, फिर आपको कुछ और ऑप्शन दे देंगे, एक्सेल और पावर पॉइंट नहीं देंगे। MS office पूरा का पूरा जनरल पर्पज सॉफ्टवेयर आमतौर पे यूज किया जाने वाला सॉफ्टवेयर। तो उम्मीद करूंगा हेडर, फुटर, एंड नोट और फुट नोट में आप लोगों को डाउट था वो क्लियर हो गया होगा। संजीव का ये डाउट था जिसने काफी दिन से मुझसे रिक्वेस्ट कर रहा था, अभी मुझे टाइम लगा तो मैंने आपसे ये चीज करवा दी। और आप लोगों को जैसा कि पता है KTDT online education app पर हमारी मॉक टेस्ट सीरीज जो चल रही है, आप उस मॉक टेस्ट को जरूर बाय कीजिए। उसके अंदर कंप्यूटर का जितना भी कंटेंट है, जितने भी क्वेश्चंस हैं, वो मैंने पर्सनली वहां पे सेट किए हैं। मेरा कंटेंट वहां पे मैंने अप्लाई किया है और करण कौशिक सर का कंटेंट आपको वहां पे देखने को मिलेगा। बहुत अच्छी टेस्ट सीरीज है, उसका जरूर ज्वाइन कीजिए और उससे आप प्रैक्टिस कीजिए, एग्जाम में आपको जरूर फायदा मिलेगा। इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए take care, bye bye so much.